Hello everyone, welcome to Origin. आज के क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे क्लास ट्वेल्थ के इंग्लिश का चैप्टर फोर, जिसका नाम है The Rattrap. सो आज की स्टोरी थोड़ी लंबी होने वाली है एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है और ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस चैप्टर से कंसिस्टेंटली हमारे एग्जाम्स में क्वेश्चन जो हैं वो आए हैं एंड ये चैप्टर से क्वेश्चंस लॉन्ग आंसर में भी आते हैं, तो ये चैप्टर और इंपॉर्टेंट हमारे लिए बन जाता है। हम आज के इस सेशन में क्या करने वाले हैं, फिर से सेम की तरह एक बार हम देख लेते हैं। ओके, स्केच होगा छोटा सा वन मिनट का, स्टोरी की समरी हम देखेंगे, देन NCERT क्वेश्चंस करेंगे, फिर पीवाईक्यूज करेंगे एंड देन लास्ट में लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस करेंगे। और लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस का हमको पता है कि ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनमें पूरी स्टोरी की समरी भी आ जाए। सो ये हमारा इस सेशन में हम करने वाले हैं। सो क्वेश्चंस भी बहुत सारे हैं तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, बट इस वीडियो के एंड होने के बाद आपको कुछ भी एक्स्ट्रा चीज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ अपना टेक्स्ट बुक आप रीड करिएगा एंड आपका जो ये इंग्लिश का जो ये वाला चैप्टर है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। एंड देन एग्जाम टाइम में हम रैपिड रिवीजन तो करने ही वाले हैं। सो इंग्लिश में आपको ज़्यादा टाइम नहीं देना है, हमारा सारा फोकस मेन सब्जेक्ट्स में रहेगा। इंग्लिश के 95 प्लस का टारगेट आप इस वीडियोस के थ्रू ही अचीव कर सकते हैं। क्लियर? ओके, सो स्टार्ट करते हैं। पहले हम चैप्टर का स्केच देख लेते हैं, ज़्यादा टाइम हमें वेस्ट नहीं करना है। The Rattrap by Selma Lagerlof. Selma Lagerlof इसके राइटर का नाम है। सो कैरेक्टर्स हमारे पास कौन कौन से हैं? पेडलर, पेडलर हमारा मेन कैरेक्टर है, जो पूरी स्टोरी वो इस पेडलर के ऊपर है। पेडलर क्या है, यहाँ पे एक rat trap, rat trap sale का सेलर है। एंड क्रॉफ्टर, क्रॉफ्टर के ऊपर है। ये कौन कौन ये है आपको इस स्टोरी में आगे चल के पता चलते जाएगा। अभी सिर्फ आप ध्यान दीजिए कि हम इनके बारे में जानने वाले हैं। आयरन मास्टर एंड एडला, ये चार हमारे कैरेक्टर्स हमारे आज का जो स्टोरी है उसमें मेन हमारे कैरेक्टर्स हैं। अब ये स्टोरी है किस लिए? सो स्टोरी का जो थीम है वो मैं आपको बता देता हूं कि इसमें किस तरीके से किसी भी बिगड़े हुए इंसान को या किसी भी खराब इंसान को ह्यूमैनिटी के थ्रू, काइंडनेस के थ्रू, दयालुता दिखा के किस तरीके से किसी भी पर्सन को, व्यक्ति को, उसके नेचर को चेंज किया जा सकता है। ये इस पूरे स्टोरी का हमारा आज का थीम रहेगा। इसी थीम पे ये स्टोरी जो है वो बेस्ड है। सो अब मुझे ऐसा लगता है कि हम सब रेडी हैं इस स्टोरी की समरी पढ़ने के लिए एंड समरी के बाद हम क्वेश्चंस करेंगे। सो इस पूरे सेशन का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है, जो कि होती है स्टोरी की समरी, जिसे अगर आप ध्यान से पढ़ लिए तो सारे क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे। वो हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो आपका, आपका सारा ध्यान जो है इस वीडियो में होना चाहिए। हर तरफ से अपना ध्यान हटा दीजिए। The Rattrap by Selma Lagerlof. ये स्टोरी है एक रैट ट्रैप सेलर की। रैट ट्रैप मींस चूहेदानी, चूहे को पकड़ने के लिए जो ट्रैप आता है वो बेचा करता था यह व्यक्ति।
इस धंधे में ज्यादा प्रॉफिट था नहीं, तो वो क्या करता था, उसे चोरी भी करने की जरूरत पड़ जाती थी कई बार। उसके आंखों में भूख नजर आती थी, उसके गाल जो थे वो अंदर की तरफ पिचक गए थे एंड वो फटे पुराने कपड़े पहनकर वो घूमते रहता था। ये स्टोरी है Rattrap सेलर के ऊपर। सो होता ये है, एक बार वो सेलर जो है वो रास्ते में जाते हुए अपने Rattrap के बारे में सोच रहा था एंड सडनली अचानक से उसके माइंड में ये बात क्लिक होती है कि ये जो दुनिया है, ये जो वर्ल्ड है, वो भी एक Rattrap है। इस वर्ल्ड में आदमी पैसे के तरीके से किसी भी लालच के लिए उसके पीछे भागते जाता है एंड वो उसके पीछे दब जाता है, उसी में वो फंस जाता है। ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से हम चूहेदानी में खाना रखते हैं और वो चूहा जब उस खाने को लेने के लिए जाता है तो वो जो Rattrap है वो उस चूहे को पकड़ लेता है। एंड ये थॉट जब उसके माइंड में आता है वो बहुत खुश हो जाता है एंड काफी हैप्पी होके वो ये सारी चीजें सोचते रहता है। एक दिन की बात है, Rattrap सेलर अपना काम कंप्लीट करके मीन्स चलते हुए एक घर के पास पहुंचा और उस घर के सामने उसने, अ, खटखटाया और वहां उसने शेल्टर मांगा। उसने कहा कि मुझे यहाँ रात रुकना है, ठंड का वक्त था और बाहर में रहना उसके लिए सेफ नहीं था, तो उस घर पे जाता है, घर को खटखटा के उसके मालिक से पूछता है कि क्या मैं यहाँ रह सकता हूँ। तो जो मालिक था वो था क्रॉफ्टर। क्रॉफ्टर मतलब क्या होता है? क्रॉफ्टर मतलब वो व्यक्ति जो किसी छोटे से खेत में या छोटे से किसी फैक्ट्री में काम करता है, उसे हम क्रॉफ्टर कहते हैं। वो पहले क्रॉफ्टर था। तो वो जो क्रॉफ्टर था वो बहुत अकेला था, उसकी वाइफ भी वहां नहीं थी, सिर्फ अकेले रहता था वो, लेकिन उसे बात करने का बड़ा शौक था। तो वो क्या करता है, जो हमारा Rattrap सेलर है, जो पेडलर है, उसको अपने घर पे रात रुकने के लिए बुला लेता है। अब वो बहुत बातूनी आदमी था, उसको बात करने का काफी शौक था और अकेला रहता था, इसलिए वो उससे बात करना स्टार्ट करता है एंड खाना भी उसके लिए बनाता है। बातों बातों में वो उसे बताता है कि मैं पहले रैम्सजो आयरन वर्क्स में काम करता था एंड अब मैं उसे छोड़ दिया हूं एंड अब मेरे लिए जो मेरी गाय है, जो मेरी काऊ है, वो मुझे सपोर्ट करती है। एंड वो बातों बातों में उसे ये भी बता देता है कि मैंने अपने काऊ का मिल्क सेल करके थर्टी क्रोनोर्स कमाए हैं। करोड़्स नहीं, क्रोनोर्स, वो जिस जगह की ये स्टोरी है वहां की करेंसी का नाम है। सो थर्टी क्रोनोर्स मैंने कमाए हैं। अब जो हमारा पेडलर है, जो Rattrap सेलर है, वो क्या करता है, वो शॉक हो जाता है और वो बोलता है नहीं मैं नहीं मानता। सो उसको प्रूफ करने के लिए वो, वो पैसे दिखा भी देता है कि उसने रखे कहां पे हैं। इस तरीके से वो रात कंप्लीट हो जाती है। अब नेक्स्ट डे सुबह दोनों के दोनों घर से निकलते हैं, दोनों जने, अ, पेडलर और क्रॉफ्टर। बट निकलने के आधे घंटे बाद क्रॉफ्टर, अ, पेडलर वापस आता है, वो खिड़की को तोड़ता है और वहां से जहां पे उसने पैसे निकाले हैं वो थर्टी क्रोनर्स अपने पास लेके वो भाग जाता है।
अब वो अपने इस चालाकी पे काफी खुश होता है कि वाह मैंने इस तरीके से पैसे चोरी कर लिए एंड थर्टी क्रोनोर्स उसके लिए बहुत बड़ी धनराशि थी, बहुत ज्यादा पैसे थे उसके लिए, तो वो बहुत खुश हो जाता है। अपने चालाकी से खुश होके अब वो थोड़े और दिमाग लगाता है एंड वो क्या करता है, वो शहर के होते हुए रास्ते को अवॉइड करता है ताकि लोग देख ना ले या पुलिस उसको पकड़ ना ले अगर उसने कंप्लेन कर दिया तो। वो क्या ब्रेन लगाता है, वो जंगल के रास्ते ही वहां से बाहर जाने का सोचता है। अब वो जंगल के रास्ते जाने लगता है, बट काफी घना जंगल था एंड हर तरफ से उसको समझ ही नहीं रहा था कि वो कौन से डायरेक्शन में जा रहा है। और थोड़ी देर बाद उसको ये रियलाइज होता है कि वो बार-बार एक ही जगह पे घूमे जा रहा है। उसे पता चल गया कि वो अब इस जंगल में फंस गया है और उसे फिर से वो अपनी बात याद आई कि ये जो वर्ल्ड है वो एक Rattrap है। एंड अब वो कहता है कि अब मैं इस Rattrap में फंस चुका हूं, मैं उस क्रॉफ्टर के थर्टी क्रोनोर्स की वजह से इस जंगल में मैं फंस चुका हूं एंड अब मैं इस जंगल से कभी निकल नहीं सकता। एंड सडनली उसको एक आवाज सुनाई देती है हथौड़े के ठोकने की। अब वो उस तरफ जाता है और वो वहां पे देखता है कि लोहे का वहां काम हो रहा है। वो समझ जाता है कि मैं रैम्सजो आयरन वर्क्स में पहुंच चुका हूं। वो रैम्सजो आयरन वर्क्स के अंदर जाता है। वहां के जो काम करने वाले लोग हैं वो उस पर ध्यान नहीं देते क्योंकि इतनी ठंडी में एक आयरन वर्क की जैसे गर्म जगह में ऐसे लोगों का अट्रैक्ट होना आम बात है। तो वहां का जो काम करने वाला व्यक्ति है वो उसे बोल देता है कि यहां आके तुम आराम कर लो। अब वो जो पैडलर है हमारा वो वहां जाके आराम करना शुरू कर देता है और वो वहां जाके लेट जाता है। जो आयरन मास्टर है हमारा थर्ड कैरेक्टर, आयरन मास्टर वहां पे इंस्पेक्शन के लिए पहुंचता है और वो देखता है कि कोई आदमी वहां पे सो रहा है। और जब वो वहां पे पहुंचता है तो उसे गलतफहमी हो जाती है कि वो जो व्यक्ति वहां पे सो रहा है वो उसका पुराना साथी है नील्स ओलोफ, कैप्टन नील्स ओलोफ के लिए उसको वो गलतफहमी हो जाती है कि ये आदमी वही है। अब वो उससे बात करता है कि तुम्हारा ये हालत कैसे हुआ। एंड उसका जो अगला दिन था वो क्रिसमस का इवनिंग था, नेक्स्ट डे जो था वो क्रिसमस का इवनिंग था। तो वो सोचता है क्यों ना अपना क्रिसमस मैं अपने पुराने साथी के साथ मनाऊं एंड वो उसे ऑफर देता है कि क्या तुम मेरे घर चलोगे। अब जो हमारा पेडलर है वो अपना रियल आइडेंटिटी नहीं बताता, वो जो आयरन मास्टर उसको मना नहीं करता, वो ये नहीं बोलता कि मैं नील्स ओलोफ नहीं हूं। क्यों नहीं बोलता? क्योंकि उसके मन में लालच आ जाता है कि अगर मैंने इसको नील्स ओलोफ के बारे में अगर सच नहीं बताया तो शायद ये मुझे थोड़े पैसे दे दे। बट जब वो सुनता है कि ये मुझे अपने घर बुला रहा है तो वो समझ जाता है कि चोरी करने के बाद अगर मैं किसी आयरन मास्टर के घर में रुकूंगा तो वो शेर के डैन में जाने जैसा है, लॉयन के डैन में जाने जैसा वो काम होगा, तो वो मना कर देता है। उसके मना करने पे जो आयरन मास्टर है उसको लगता है कि इसके जो कपड़े हैं वो फटे पुराने हैं एंड इसका हुलिया जो है वो काफी गरीबों जैसा है, इसलिए उसे शर्म आ रही है। तो वो बोलता है कि शर्माने वाली कोई बात नहीं है, तुम्हारा ही घर समझो और चलो, अब तो मेरी वाइफ भी जिंदा नहीं है, मैं अपनी बेटी के साथ बस रहता हूँ। बट इस ये सब सुनने के बाद भी जो हमारा पेडलर है वो मना कर देता है उसके घर जाने से।
अब उसके आयरन मास्टर के कहने पे तो माना नहीं। आयरन मास्टर क्या करते हैं, अपने बेटी को उसे बुलाने के लिए वो भेज देते हैं। उनकी बेटी का नाम है एडला, जो हमारी फोर्थ कैरेक्टर स्टार्टिंग में हमने देखा, एडला उनकी बेटी का नाम है। अब जब एडला वहां पहुंची तो एडला उसे इंसिस्ट करती कि चलो हमारे साथ घर चलो, एंड एडला के काफी समझाने पे थोड़ा कॉन्फिडेंट वो फील करता है एंड वो मान जाता है कि ठीक है मैं चलता हूं। बट एडला को इस बीच डाउट हो जाता है कि ये जो व्यक्ति है वो कैप्टन नील सोलोफ नहीं है, ये कोई चोर है जो चोरी करके भागा है। बट फिर भी वो उसे इंसिस्ट करती है कि तुम मेरे साथ चलो। ये चीज जो है वो जो हमारा पेडलर है उसे हर्ट करती है एंड अब उसे थोड़ा थोड़ा रियलाइज होने लगा कि मैंने क्रॉफ्टर के साथ गलत किया। अब वो उस घर पे जाता है, वहां जाने के बाद जो आयरन मास्टर है बहुत खुश होते रहता है कि इस बार की क्रिसमस मैं अपने पुराने साथी के साथ मनाऊंगा, अपने ओल्ड कॉमरेड के साथ मनाऊंगा जिसका नाम है नील सोलोफ। वो एडला को ये सारी बातें बताता है, उसकी पुरानी कहानी सुनाता है, बट एडला इस बीच बताती है कि मुझे डाउट हो रहा है कि ये जो है वो नील सोलोफ नहीं है। तो आयरन मास्टर कहता है थोड़ी देर रुक जाओ, हम देख लेते हैं। ये बात उन दोनों के बीच चलती ही रहती है कि तभी साइड से दरवाजा खुलता है एंड वो जो पेडलर है वो पूरा क्लीन शेव होके, अच्छे से नहा धो के, वेल ग्रूम्ड होके, जो क्रिसमस के लिए उन्होंने उसे सूट गिफ्ट किया था वो पहन के बाहर निकलता है। एंड जैसे ही उस पेडलर को आयरन मास्टर देखता है उसकी सारी गलतफहमी दूर हो जाती है और वो समझ जाता है कि ये नील सोलोफ नहीं है। आयरन मास्टर के कुछ बोलने के पहले ही जो पेडलर है वो बोलना शुरू कर देता है और वो बोलता है कि मैंने आपको ये नहीं बोला कि मैं नील सोलोफ हूं और ना ही मैंने ये बोला कि हाँ मैं नील सोलोफ हूं, मैंने कुछ इस बारे में बात की ही नहीं। और फिर वो आगे ये बोलता है कि अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, आप कहो तो मैं ये सारे कपड़े उतार के अपने पुराने फटे पुराने कपड़े पहन के ये घर छोड़ के चला जाऊंगा। अब आयरन मास्टर बोलता है कि नहीं, इसके लिए मैं तुम्हें जेल भिजवा दूंगा। तो जो पेडलर है वो गुस्सा जाता है फिर से अपनी वही बात वो दोहराता है कि ये देखिए, ये जो वर्ल्ड है वो एक Rattrap है एंड आप भी कभी कभी ना कभी इस Rattrap में जरूर फंसेंगे। ये बात सुन के जो आयरन मास्टर है वो हंसने लगता है। बट एडला थोड़ी काइंड थी, थोड़ी दयालु थी, तो वो कहती है कि क्रिसमस की इवनिंग में पार्टी देने का हमने इसे वादा कर दिया है, क्रिसमस की इवनिंग पे इसकी खातिरदारी का दारी करने का वादा हमने इसे किया हुआ है, हम इससे मुकर नहीं सकते एंड हम इसे एक दिन के लिए रख लेते हैं। तो एडला के काइंडनेस से अब उसे और अच्छा लगने लगता है एंड थोड़ा रिग्रेट उसे फील होने लगता है। उस दिन वो आदमी जो है, जो पेडलर है, वो सिर्फ दो काम करता है, सोता है और खाता है। वो इस तरीके से सो रहा था कि इतना सेफली और इतने सुकून के साथ उसे नींद कभी मिली ही नहीं। सिर्फ बीच में वो उठता था खाने के लिए और फिर सो जाता था। क्रिसमस की इवनिंग निकल गई। अब नेक्स्ट डे वो घर पे सो ही रहा था, ये दोनों थे, ये जो दोनों थे वो चर्च चले गए। चर्च से वापस आई एडला तो वो बहुत उदास थी, बहुत ही ज्यादा उदास थी। क्यों उदास थी? क्योंकि चर्च में उन्हें पता चला कि एक Rattrap सेलर किसी क्रॉफ्टर के घर से थर्टी क्रोनोर्स लेके भाग गया है।
और ये सुन के आयरन मास्टर जो था वो तो बहुत गुस्से में था और वो सोच लिया था कि अब मैं घर पहुंचते तक हमारे वो हमारी सारी सोने चांदी के जितने भी गहने हैं, जेवर है, वो सब वो लेके भाग जा रहेगा। अब जब वो दोनों वापस अपने घर आए और उस घर के अपने रखवाले से पूछते कि क्या वो चले गया, तो वो कहते हैं हाँ वो तो चले गया और अपने साथ कुछ लेके तो वो गया नहीं, बट एडला के लिए वो कुछ छोड़ के गया है। अब एडला के लिए वो क्या छोड़ के गया था, एडला जाती है और वो देखती है। सो, एडला के लिए वहां उसने एक Rattrap छोड़ के गया था और उस Rattrap के अंदर तीन दस करोड़ के, अ, क्रोनोर्स के नोट थे। मींस वो जो थर्टी क्रोनोर्स उसने क्रॉफ्टर से चोरी किए थे वो वहां पे थे और उसमें वो लिखा था कि वो चाहता है कि ये थर्टी क्रोनोर्स क्रॉफ्टर तक पहुंचे और वो कहता है कि तुम्हारी खातिरदारी ने ही मुझे बदला है, तुम्हारी वजह से ही मैं जो हूं वो इस Rattrap से बाहर आ पाया हूं। और यह कहते कहने के बाद वो कहता है कि अगर तुम्हारी काइंडनेस नहीं होती तो मैं इस तरीके से नहीं बदल सकता, तुम लोगों ने मुझे नी-, कैप्टन नील्स ओलोफ की तरह ट्रीट किया, इसीलिए मैं आज अपने पुराने जो Rattrap है उससे बाहर आ पाया और इसके लिए तुम्हें इसका अवार्ड मिलना भी चाहिए। एंड उसने लास्ट में thank you कहा और उसने जो सिग्नेचर किया वो भी एज अ कैप्टन किया और उसने लिखा था thank you by captain von Stahle. इस तरीके से जो हमारी स्टोरी है वो एंड हो जाती है। सो, इस स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है? इस स्टोरी से हमें यह सीख मिलती है कि किसी भी व्यक्ति को अगर हम ह्यूमैनिटी दिखाएं, हम काइंडनेस दिखाएं, तो उसका जो बेसिक नेचर है वो भी हम चेंज कर सकते हैं। सो, दयालु हमें रहना पड़ेगा एंड किसी से भी हार नहीं माननी, हमें उसे चेंज करने के लिए उसके सामने थोड़ा काइंड पेश आना पड़ेगा एंड इस तरीके से जो हमारा वर्ल्ड है वो एक बेटर प्लेस बन जाएगा रहने के लिए। सो, बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी थी एंड मुझे लगता है कि हमें बहुत अच्छे से ये स्टोरी समझ आई है एंड हम पूरी तरीके से रेडी हैं इस स्टोरी के क्वेश्चंस करने के लिए। सो, अब हम स्टार्ट करने वाले इस स्टोरी का क्वेश्चन सेक्शन। सो, हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले NCERT क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? In what sense was the world a big Rattrap according to the peddler? Why was he amused with his idea? अब देखिए किस सेंस में Rattrap, जो वर्ल्ड है वो Rattrap के लिए एक Rattrap था। Rattrap सेलर किस लिए कहता है कि ये जो वर्ल्ड है वो एक Rattrap है? वो कहता है कि जिस तरीके से हम Rattrap में खाना रखते हैं और चूहा उसके पीछे भागते हुए इस Rattrap में फंस जाता है, उसी तरीके से ये जो दुनिया है इसमें भी हम लालच के पीछे भागते हुए किसी ट्रैप में फंस जाते हैं। एंड इससे वह अम्यूज्ड क्यों हुआ था? उसे लग रहा था कि मैं बहुत क्लेवर हूं, मुझे बहुत अच्छा आइडिया आया एंड कभी ना कभी मेरे साथ भी ऐसा होगा एंड मेरी किस्मत भी चेंज होगी, ये वो कहना, इसलिए वो अम्यूज्ड हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? Why was the crofter so talkative and friendly with the peddler? अब क्रॉफ्टर जो था वो इतना फ्रेंडली और टॉकेटिव क्यों था? क्योंकि क्रॉफ्टर बहुत दिनों से अकेला रहता था, क्रॉफ्टर के पास कोई बात करने के लिए व्यक्ति नहीं था, इसीलिए वो पेडलर के साथ इतना टॉकेटिव था। एंड फ्रेंडली किस लिए हुआ? क्योंकि बहुत दिन बाद उसे रात बिताने के लिए कोई साथी मिला, इसलिए वो उसके साथ इतना फ्रेंडली और टॉकेटिव था। सेकंड हमारा क्वेश्चन है, why did the peddler decline the invitation? अब जब आयरन मास्टर रैम्स जो फार्म, आयरन वर्क्स में पहुंचा तो उसने पेडलर को ऑफर किया कि चलो तुम मेरे घर क्रिसमस इवनिंग मनाने चलो। इसको उसने क्यों मना किया? इसको उसने इसलिए मना किया क्योंकि उसे डर था कहीं मैं पकड़ा ना जाऊं, ये उसका मेन रीजन था। लॉयंस डेन, ये वर्ड आप यहां पे नोट कर लीजिए, ये जब आप आंसर लिखेंगे तो आपके लिए काम आएगा ये वर्ड। लॉयंस डेन मींस शेर जहां रहता है, डेन जहां पे शेर रहता है। सो लॉयंस डेन ये वर्ड आप याद कर लीजिए। अगर इस टाइप के क्वेश्चन में आप ये वर्ड यूज कर लेंगे तो आंसर चेक करने वालों को पता चल जाएगा कि हाँ इस बच्चे को आंसर पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखते हैं, When did the iron master realise his mistake? Iron master ने अपनी मिस्टेक कब रियलाइज की? सो ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। क्यों होमवर्क है? क्योंकि मैंने अच्छे से समरी में इसे एक्सप्लेन किया है। हिंट मैं आपको दे देता हूं, एडला और आयरन मास्टर के बीच जब बात चलती रहती है उस टाइम का ये सीन है। इसका आंसर आपको कमेंट में करना है। एंड पिछले सारे वीडियोस में आपने ध्यान से देखा होगा कि मैं हर कमेंट को पढ़ता हूं जितने के आंसर्स आते हैं, एंड जो आंसर मुझे पसंद आते हैं मैं उन्हें पिन भी करता हूं। तो इस, इस वीडियो में भी आपको कमेंट जरूर करना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what made the peddler accept Adela Williamson invitation? Adela Williamson surname भी यहां पे लिखा गया है, एडला हमको याद रखना है। एडला विलियमसन कौन? आयरन मास्टर की बेटी, आयरन मास्टर की डॉटर। अब उसके इनविटेशन को पेडलर ने एक्सेप्ट क्यों किया? क्योंकि एडला बहुत ही काइंड थी, बहुत ही प्यार से उसे वो इनवाइट कर रही थी, एंड एडला की इस काइंडनेस की वजह से आयरन मास्टर का डर डर जो था वो कम हो गया या खत्म हो गया, इसलिए उसने एडला का इनविटेशन एक्सेप्ट कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what made the peddler finally change his ways? Peddler को अपना रास्ता बदलने के लिए किस चीज ने मजबूर किया या किस चीज ने उसे मनाया अपना रास्ता बदलने के लिए? कौन सा रास्ता बदलने के लिए? चोरी का रास्ता बदलने के लिए। सो इसका आंसर क्या होगा? काफी छोटा सा आंसर है, क्लियर। एडला और क्रॉफ्टर की काइंडनेस ही थी जिसने पेडलर को अपना रास्ता बदलने के लिए मजबूर किया। क्लियर? सो ये हमारे आंसर्स थे इन क्वेश्चंस के। नेक्स्ट हमारा करना है हमें पीवाईक्यूज। ओके, पीवाईक्यूज अब हमें देखने हैं। How did the crofter entertain the peddler? Crofter ने पेडलर को किस तरीके से एंटरटेन किया? देखिए यहां पे हमें एक्सप्लेन कर देना है कि क्या क्या हुआ था जब पेडलर क्रॉफ्टर से मिला। सो इसका आंसर क्या होगा? सबसे पहले उसने उसे शेल्टर दिया, शेल्टर के बाद उसने उसे फूड दिया, फूड के बाद वो उसके साथ टॉक करने लगा, एंड uh, जब उनकी बात चल रही थी तो उसने उसे अपने थर्टी क्रोनोर के बारे में बताया।
एंड अपना हिस्ट्री भी बताया कि किस तरीके से वो आयरन रैम्स जो आयरन वर्क्स में काम करता था एंड अब किस तरीके से अपनी काउ की हेल्प से उसने थर्टी क्रोनर्स कमाए। ये सारी चीजें हम लिख देंगे तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर बन जाएगा। यहाँ पे मैं आपको सिंपल पॉइंट्स बता रहा हूँ कि क्या-क्या चीजें हमको लिखनी है। इसे एज अ पैराग्राफ आप बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what do we learn from the crofter's nature from the story The Rattrap. अब यहाँ पे हमें बताना है कि क्रॉफ्टर का नेचर क्या था। तो क्रॉफ्टर का नेचर हमें इस स्टोरी से क्या-क्या पता चला? क्रॉफ्टर का नेचर हमें पता चला कि वो काफी काइंड था, आ, वो लोनली था या फिर अलोन था। एंड नेक्स्ट चीज हमें क्रॉफ्टर के बारे में क्या पता चली, वो बहुत ही टॉकेटिव था, टॉकेटिव था एंड हम, हम यहाँ पे लिख सकते हैं वो बहुत ही फ्रेंडली था। सो ये सारे जो नेचर है क्रॉफ्टर के वो हमें इस क्वेश्चन के थ्रू पता च-, इस स्टोरी के थ्रू क्रॉफ्टर के बारे में पता चले। तो ये सारी पॉइंट्स हम अगर आंसर में लिख देंगे उसके क्वालिटीज के बारे में तो यहाँ पे हमें फुल मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वाई डिड, देखिए इंग्लिश में अगर आपको फुल मार्क्स स्कोर करना है तो सबसे पहला चीज आप ध्यान रखिए स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए। बाकी चीज आप आंसर तो लिख ही देंगे, स्पेलिंग मिस्टेक में ही मैक्सिमम टाइम्स में मार्क्स जो है वो कट होते हैं, तो स्पेलिंग मिस्टेक आपको नहीं करना है। एंड सेकंड थिंग, जो वर्ड लिमिट दिया उसके आसपास का आंसर लिखे, उससे छोटा तो लिखना ही मत एंड उससे बड़ा हो सके तो ट्राई मत करना। 40 टू 50 वर्ड्स होते हैं, उतने वर्ड्स में आप आंसर लिख दीजिएगा, परफेक्ट आंसर होता है। एंड ये जो चीजें हैं ना, ये आप अगर स्टोरी को समझ गए तो सारे क्वेश्चंस आप आसानी से बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, why did Adela decided to entertain the peddler. Adela ने क्यों डिसाइड किया पेडलर को एंटरटेन करने का? यहाँ पे आपको इसके आंसर में बताता हूँ, क्योंकि एडला जो थी वो क्या थी, काइंड थी। सो पहला आंसर ये था, पहले लाइन में हम लिख देंगे एडला वाज वेरी काइंड। अब जब वो पेडलर से मिली तो उसने क्यों एंटरटेन किया? अब देखिए यहाँ पे एंटरटेन मतलब एंटरटेनमेंट वाला नहीं, यहाँ पे इसका मतलब है उनको उसकी खातिरदारी क्यों की, उसको अपने साथ क्यों रखा, अपने घर क्यों बुलाया। यहाँ पे वो एंटरटेनमेंट वाला एंटरटेन ये नहीं है। सो, पहला पॉइंट हमारा हो जाता है कि जो एडला थी वो क्या थी, क-, काफी काइंड थी। एडला बहुत ही काइंड थी। एंड सेकंड थिंग जो थी वो एडला के माइंड में आई कि जो पेडलर है उसको हर किसी में, वो जब भी किसी के घर गया होगा लोगों ने उसे भगाया होगा एंड आज तक किसी ने उसके साथ अच्छे से बिहेव नहीं किया होगा, इसलिए हमारा वक्त है एंड हमें उसके साथ अच्छे से बिहेव करना है। ये कुछ रीजन है जिसकी वजह से एडला ने पेडलर को, अ, क्या किया, एंटरटेन किया। क्लियर? सो इसका आंसर काफी इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखते हैं, Why did the stranger not tell the iron master that he was not Nils Olof? अब यहाँ मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से आपको ये चीज एक्सप्लेन किया कि जो पेडलर है उसने क्यों आयरन मास्टर को नहीं बताया कि वो नील्स ओलोफ नहीं है। सो इसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है, ये भी आपके लिए क्या है, होमवर्क है। सो दो होमवर्क मैंने अभी आपको दिए हैं एंड याद से ध्यान से आपको इसके कमेंट करने हैं, पूरा आंसर नहीं लिखना है, सिर्फ ये पॉइंट लिख देना है कि इस आंस-, इस क्वेश्चन का आप क्या आंसर करेंगे। मैं ध्यान से देखता हूँ सारे कमेंट्स एंड कुछ अगर डाउट है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं, सारे कमेंट्स के रिप्लाई मिलते ही हैं, थोड़ा लेट मिलेगा क्योंकि कंटेंट बना रहा होता है, काफी चीजें होती है, बट मैं पूरा ट्राई करता हूं कि किसी का भी कमेंट छूटे ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how is the rat trap seller affected by meeting the crofter and Adela. अब ये क्वेश्चन जो है ये आपके लिए होमवर्क है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। ये वही चीज है जो मैंने पूरे समरी में आपको बताया है। इसमें पूछा गया है कि जो Rattrap सेलर है वो क्रॉफ्टर और एडला से किस तरीके से अफेक्ट हुआ, उसके में क्या-क्या चेंजेस आई। तो ये मैंने बहुत ही डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया है एंड इसका आंसर मैं, मुझे लगता है कि आप इसका आंसर दे पाएंगे एंड मुझे इसका आंसर आपसे चाहिए भी, कमेंट जरूर करिएगा। ये तीन क्वेश्चंस आपको जरूर कमेंट करने हैं, इससे मुझे तुरंत समझ में आ जाएगा कि आप लोगों ने ध्यान से ये चैप्टर पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, या आपको जो समरी है वो समझ में आई है या नहीं आई है। एंड सेकंड थिंग मैं आपको ये बता दूं कि गूगल से ट्राई मत करिएगा, गूगल से कॉपी पेस्ट समझ में आ जाता है कि किसने गूगल से कॉपी पेस्ट किया है। खुद से आंसर बनाने का ट्राई किए, आप ही का इंप्रूवमेंट होगा। गूगल से आप आंसर पेस्ट करेंगे वो तो कोई भी ला सकता है, अगर आप खुद से ट्राई करेंगे तो अगर एग्जाम्स में नए क्वेश्चंस भी आएंगे तो वो भी आपसे बनने लगेंगे। क्लियर? सो ये तीन क्वेश्चंस अभी मैंने होमवर्क दिया आपको एंड ये हमारे हैं लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस। ओके, ये भी पीवाईक्यूज है, इसे भी हम देख लेते हैं लॉन्ग आंसर नेक्स्ट पेज में। Compare and contrast the character of the iron master with that of his daughter. अब यहां पे हमें आयरन मास्टर और उसकी डॉटर, दैट्स मीन उसकी डॉटर का क्या नाम था, एडला, इन दोनों के कैरेक्टर को हमें कंपेयर करना है। क्लियर? तो देखिए सबसे पहले आयरन मास्टर क्या था, वो काफी स्ट्रिक्ट था। आयरन मास्टर काफी स्ट्रिक्ट था, ये हमें कहां से पता चला? उसने क्या किया, जब वो पेडलर के बारे में उसे पता चला तो वो काफी गुस्से में हो गया। एंड सेकंड थिंग, जब उसे पता चला कि वो नील्स ओलोफ नहीं था तो वो कहता है कि मैं तुम्हें शेरिफ भेजवा दूंगा, जेल भेजवा दूंगा। तो यहां से पता चलता है वो स्ट्रिक्ट था। बट इसके जस्ट अपोजिट जो उसकी डॉटर थी वो काफी काइंड थी। ये चीज हमें सबसे पहला पॉइंट लिख देना है। ऐसा आपको नहीं बताना है, वहां आपको पैराग्राफ में एक्सप्लेन करना है। यहां मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूं कि इन दोनों में क्या-क्या डिफरेंस था। बाकी इंग्लिश में पॉइंट वाइज आंसर्स नहीं चलते, आपके सारे मार्क्स कट जाएंगे। पॉइंट वाइज आंसर्स में कोई मार्क्स नहीं मिलता, आपको पैराग्राफ वाइज आंसर्स ही लिखने हैं। नेक्स्ट चीज हमारा क्या है, वो जो था पेडलर को वो आ, लीव करने के लिए बोल रहा था, अपना जो घर है वो उसको लीव करने के लिए बोल रहा था, बट उसकी डॉटर ने उसे कहा कि उसे रहने दीजिए, हमने उसे वादा किया है, ये सारी चीजें। एंड पेडलर जो, जो आयरन मास्टर था वो खुद के बारे में सोच रहा था। आयरन मास्टर जो था वो खुद के बारे में सोच रहा था जब चर्च में उसे पता चला कि मेरे सिल्वर के, मेरे गोल्ड के सारे ऑर्नामेंट्स वो चुरा के ले गया होगा। बट जो उसकी डॉटर थी एडला, वो सोच रही थी कि मेरे साथ धोखा हुआ है। वो बिट्रेयल के बारे में सोच रही थी, वो ये नहीं सोच रही थी कि वो चोरी करके ले जाएगा या कुछ और ले जाएगा। वो ये सोच रही थी कि हमने इस पे भरोसा दिखाया, ये ऐसा किस तरीके से निकला। ये सारे जो डिफरेंसेस थे वो उनके नेचर में थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है तो हमने छोटे से मैं एक्सप्लेन कर दिया। लॉन्ग में आता तो थोड़ा बड़े बड़े लिखते बट पॉइंट सेम होते।
लेंदी लिखते हैं हम, स्टोरी के साथ लिखते हैं, बट पॉइंट्स जो है वो यही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how is the Rattrap seller affected by meeting the crofter and Adela. Question repeat है, यही चीज मैं आपको हर बार बताता हूं। ये जो क्वेश्चन है वो क्या है, रिपीट है। क्या बताता हूं हर बार कि इंग्लिश में क्वेश्चन जरूर रिपीट होते हैं। किस तरीके से रिपीट होते हैं, क्वेश्चंस बदल जाएंगे, आंसर सेम रहेगा। अब यहां पे लिखा है how is the Rattrap seller affected by affected by meeting the crofter and Adela. अब यहां पे मैं इसको क्या चेंज कर सकता हूं इस क्वेश्चन को, how the crofter and Adela affected the peddler. Question बदल गया, आंसर क्या है, वर्ड टू वर्ड यही जो इस क्वेश्चन का आंसर होने वाला है। सो इंग्लिश में अगर आप जितने क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूं वो आप ध्यान से करते हैं तो नए क्वेश्चन वहां से कोई भी चांस नहीं कि आपसे छूटे। इसलिए मैं कहता हूं कि क्वेश्चन भी आप ध्यान से यहाँ पे देखिए। कोई समरी में क्या है वो तो स्टोरी का एक्सप्लेनेशन है, अगर कुछ माइनर डिटेल्स वहां पे, जो माइन्यूट डिटेल्स वहां पे छूट गए वो क्वेश्चन में कवर हो जाते हैं। क्लियर? सो अब हम चलते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन जो कि है बोनस क्वेश्चन, समरी या ऑल इन वन टाइप के क्वेश्चंस। अब ये क्वेश्चन देखते हैं, the Rattrap focuses on human loneliness and the need to bond with others. अब हमें इस पे कमेंट करना है। सो कमेंट क्या करना है, ये कह रहा है कि पूरी स्टोरी को एक बार एक्सप्लेन कर दो, तो कर देते हैं। सबसे पहले क्या पता चलता है कि क्रॉफ्टर जो था वो क्या था, काफी फ्रेंडली था, फ्रेंडली था एंड टॉकेटिव था। उसने जो पेडलर है उसे अपने घर पे शरण दी, होम में उसने उसे शेल्टर दिया। सबसे पहले हमें यह बता देना है। सेकंड चीज हमें क्या बतानी है कि जो एडला थी, एडला थी वो काफी काइंड थी। उसने अंडरस्टैंड किया पेडलर के फीलिंग को। किस तरीके से अंडरस्टैंड किया, उसे पता चला कि जो पेडलर है उसे हर किसी ने भगाया होगा, किसी के भी घर पे गया होगा तो उसे कुछ उल्टा सीधा कहकर उन्होंने भगाया होगा। सो उसको उसने समझा। सेकंड थिंग, वो इतनी काइंड थी कि उसने उसे अपने घर में शेल्टर दिया, शेल्टर के साथ उसने फूड दिया, फूड के साथ साथ उसने क्या दिया, उस पर काफी भरोसा दिखाया। ये सारी चीजें उसने की। अब ये सब की वजह से उस, उसमें चेंज क्या आया, इन सब की वजह से जो हमारा पेडलर है उसे क्या फील होने लगा, रिग्रेट फील होने लगा। वो रिग्रेट फील करने लगा, गिल्टी फील करने लगा एंड वो सोचने लगा कि क्रॉफ्टर के जो पैसे उसने चुराए थे वो उसे नहीं चुराने थे, एंड इस तरीके से उसमें चेंज आ गया। यह हमें स्टोरी में एक्सप्लेन कर देना है। एंड then last, last में हमको छोटे से लाइन में यहाँ पे ये ऐड कर देना है, तीन चार लाइन में, कि ह्यूमैनिटी के थ्रू, काइंडनेस के थ्रू हम किस तरीके से किसी भी पर्सन के बेसिक नेचर को, किसी भी बुरे व्यक्ति को अच्छा पर्सन हम बना सकते हैं। यह हमें लिख देना है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है इसलिए हमें थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ेगा, बट इतना लिखने के बाद मुझे नहीं लगता कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ बचेगा यहाँ पे। एंड, uh, 90 टू 100 वर्ड्स और 110 वर्ड्स ये आंसर कंप्लीट हो जाएगा। सो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन था, बट ये क्वेश्चन मैं इसलिए लिया क्योंकि इस क्वेश्चन में हमने इस स्टोरी में जितनी चीज़ें पढ़ी हैं वो सारी चीज़ें कवर हो गई। सो काफ़ी अच्छा वीडियो था आज का, देखते हैं कुछ और थोड़ी बचा।
Thank you. So that was it for today. I hope ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा एंड अब आपके मन में इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं बचा होगा। एमसी के क्वेश्चंस, अनसीन पैसेज के question, extract based questions, letter writing या जो भी बाकी के जो सेक्शंस है वो हम एग्जाम टाइम में करेंगे। अभी हमें सिर्फ एक बार ये जो हमारा बुक है, NCERT बुक है या जो आपका टेक्स्ट बुक है, क्योंकि जनरली NCERT की स्टोरीज ही ऑलमोस्ट हर स्टेट बोर्ड में चलते हैं एक्सेप्ट बिहार बोर्ड, तो उसके भी हम ट्राई करेंगे अगर अलग से वीडियोस बना पाए तो। बट फाइनली हमारा फोकस जो है वो NCERT पे है। सो हमें एक बार ये ध्यान देना है कि हम ये सारी स्टोरीज को समझ के रखें एग्जाम तक, ताकि उस टाइम हमें जल्दी जल्दी ना करना पड़े। एंड ये क्वेश्चन जो है वो तो कंप्लीट पैकेज है, इनसे एक्स्ट्रा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। सो ये वीडियो आई होप आपको पसंद आया होगा एंड अगर कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट करिए। जो तीन होमवर्क्स मैंने आज आपको दिए हैं वो आपको जरूर कमेंट करने हैं, उनके आंसर्स मैं सारे कमेंट ध्यान से देखूंगा एंड बेस्ट कमेंट जो बेस्ट आंसर होगा वो पिन किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।